हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, प्रणाम, सत श्री अकाल, जोहार। मैं हूं आपका दोस्त अमित और मैं आपको बताने वाले एक वैकेंसी के बारे में दोस्तों जो निकल के आ रही है JEPC, जिसको ही कहा जाता है jharkhand education project council. तो आप लोग वीडियो के अंतिम तक बने रहें ताकि आपको सारी डिटेल पता चल सके, इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, इसकी सीट्स क्या है, इसकी कौन कौन सी पद है, इसकी कैटेगरी वाइज सीट्स की ब्रेकअप क्या है, इसकी भेजनी कैसी है, ये ऑफलाइन है ऑनलाइन है। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हम, बढ़ते वीडियो की ओर। तो ये जो है सो सीधी सी बात है दोस्तों, ये जो JEPC है jharkhand education project council, इसमें सिविल इंजीनियरिंग की सिविल इंजीनियर्स इंजीनियर्स की जो दोस्तों वैकेंसी आई है, जिसमें बी बी टेक की होनी चाहिए सिविल में। नौ सीट्स है इसकी, असिस्टेंट इंजीनियर की फाइव पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की जो कि डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स डिविजनल हेडक्वार्टर्स में होगी। और ये जो दोस्तों वैकेंसी है वो शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है। तो ज़्यादा डिटेल के लिए हम लोग बढ़ते हैं पूरी डिटेल की ओर। तो, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप सहायक अभियंता की कुल पदें नौ है। Gross salary thirty three thousand one hundred forty five है per month for district of Ranchi, Dhanbad, Bokaro and Jamshedpur only. And other के लिए अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पर मंथ है और अट्ठाईस हज़ार नौ सौ मंथ पर मंथ है। और बेसिक पे जो फिक्स्ड है बाईस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये। कुल इसकी नौ सीटें हैं। कैटेगरी वाइज सीट्स के ब्रेकअप एस टी में पाँच है, एस सी की तीन, ई डब्ल्यू एस में एक है। बी बी टेक की होनी चाहिए दोस्तों जो जो आ, सिविल में पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ। और दोस्तों तीन वर्ष की कार्रवाई होनी चाहिए। तो मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा दोस्तों, तो जाके वीडियो लंबी भी ना बने और आपको जल्दी समझ में भी आ जाए दोस्तों। और इसमें दूसरी जो पोस्ट है वो कार्यपालक अभियंता की है। बी बी टेक की होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग के साथ, पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ। कुल इसकी पाँच सीट है, you are की दो है, एस टी की एक है, एस सी की एक है, बी सी वन की आपकी एक है। और इसमें दोस्तों पाँच वर्ष की कार्यानुभव मांगी गई है। कार्य कार्यपालक अभियंता के पद पर चयन हेतु सेवानिवृत्त कार्यपालक अभियंता जिन्हें केंद्र सरकार राज्य सरकार के भवन निर्माण से संबंधित विभागों में कार्यपालक अभियंता के रूप में कार्य करने का न्यूनतम पाँच प्रतिशत का अनुभव हो अथवा केंद्र सरकार राज्य सरकार अथवा केंद्र प्रायोजित योजनाओं में कार्यरत सेवानिवृत्त सहायक अभियंता जिन्हें भवन निर्माण के क्षेत्र में दस वर्ष का अनुभव हो, प्रतिनियुक्त अथवा धारण अधिकार लाइन पर कार्य करने हेतु आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों एक पॉइंट मेंशन की गई है, सेवानिवृत्त अभ्यर्थियों को चयन के पश्चात वित्त विभाग के संकल्प संख्या 143 के सन्निहित प्रावधानों के अंतर्गत संविदा राशि देय होगी। तो इनकी सैलरी यहाँ पे डिसाइड जो कर दी गई है। वैसे अभ्यर्थी जिनका चयन प्रतिनियुक्त अथवा लाइन के आधार पर होगा उन्हें झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के सेवा शर्तों एवं फाइनेंशियल मैनुअल के अधीन देय प्रोजेक्ट भत्ता उनके मूल विभाग के वेतन के अतिरिक्त प्रदान किया जाएगा। तो इसमें साफ साफ कर दी गई है। और दोस्तों इसमें और जो बताने वाली बात है वो यहाँ पे हाईलाइट करके लिखी गई है। उक्त अनिवार्य योग्यता के अतिरिक्त सीधी भर्ती के लिए झारखंड में अवस्थित मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से मैट्रिक दसवीं कक्षा इंटरमीडिएट टेन प्लस टू कक्षा उत्तीर्ण होना एवं अभ्यर्थियों को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य है। परंतु यह यहाँ की झारखंड राज्य के आरक्षण नीति से अनुच्छेद अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से इंटरमीडिएट टेन प्लस टू कक्षा उत्तीर्ण होना संबंधी प्रावधान शिथिल रहेगा। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि इसको भेजनी कैसी है और इसकी उम्र सीमा क्या है। तो यहाँ पे जो उम्र सीमा बताई गई है अनारक्षित के लिए पैंतीस वर्ष बताई गई है, न्यूनतम उम्र इक्कीस वर्ष बताई गई है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सेवन वर्ष बताई गई है, महिला अनारक्षित अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची एक एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो के लिए थर्टी एट वर्ष बताई गई है, अनुसूचित जनजाति के लिए चालीस वर्ष रखी गई है। और दोस्तों इसमें जो है भूतपूर्व सैनिकों का अधिकतम आपकी पाँच वर्ष की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। सैनिक होने से सैनिक होने से संबंधित प्रमाण पत्र आवेदन के साथ संलग्न करना होगा। और यहाँ पे एक और इसमें बताई गई है, कार्यपालक अभियंता के पद पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों जो सेवानिवृत्त हैं उनके लिए अधिकतम आवेदन करने की उम्र सीमा उपरोक्त निर्धारित तिथि को सिक्सटी टू वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। कार्यपालक अभियंता के पद पर प्रतिनियुक्त लाइन पर आवेदन करने वाले जो केंद्र सरकार, राज्य सरकार के भवन निर्माण से संबंधित विभागों से कार्यपालक अभियंता के रूप में कार्य करने का न्यूनतम पाँच वर्ष का अनुभव हो अथवा केंद्र सरकार, राज्य सरकार अथवा केंद्र प्रायोजित योजनाओं में कार्यरत कार्यरत सहायक अभियंता जिन्हें भवन निर्माण के क्षेत्र में न्यूनतम पंद्रह वर्ष कार्य करने का अनुभव हो के लिए अधिकतम उम्र सीमा वही होगी जो सरकारी सेवा के लिए अधिकतम उम्र सीमा है, अर्थात साठ वर्ष सात वर्ष साठ वर्ष से न्यून होना चाहिए। अब दोस्तों <clears throat> चयन की प्रक्रिया देखते हैं हम लोग। चयन हेतु आवेदन करने के लिए अनुमानित पूर्णांक औपबंधिक होगी। चयन प्रक्रिया हेतु बुलावा पत्र, साक्षरता पत्र, प्रवेश पत्र निर्गत किया जाना है या प्रमाणित नहीं करता है कि अभ्यर्थी विज्ञापित पद पर चयन के लिए निर्धारित पत्र पात्रता पूर्ण करते करते हैं। चयन हेतु निर्धारित प्रक्रिया के दौरान किसी भी समय या बाद में अभ्यर्थियों के पात्रता से संबंधित प्रमाण पत्रों की जांच के दौरान यदि आवेदक द्वारा भरे गए पात्रता संबंधी प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किया जाता है अथवा सत्यापन में अनियमितता अथवा अवैध पाए जाते हैं तो वैसे व्यक्ति को आरक्षण अन्य लाभ नहीं मिलेगा। तो दस एक इसकी अंतिम तिथि बताई गई दस एक दो हज़ार बाईस।
तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि इसको भेजनी कैसी है। तो इसको भेजनी कैसी है दोस्तों, योग्य अभ्यर्थी अपने आवेदन झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद में निबंधित डाक से राज्य परियोजना निदेशक झारखंड शिक्षा परियोजना परियोजना परिषद J S E C A stadium road sector तीन Dhurwa Ranchi eight three four zero four के कार्यालय में सभी वंचित अभिलेखों के स्वअभिप्रमाणित प्रति के साथ दिनांक तीस बारह दो हज़ार इक्कीस को संध्या पाँच बजे तक जमा कर सकते हैं। इस समय सीमा के पश्चात प्राप्त होने वाले आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन संबंधित विहित प्रपत्र झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के अतिरिक्त website H T T P dot slash J E P C Jharkhand dot G O V dot in पर उपलब्ध है। तो ये बताई गई है दोस्तों कि आपको भेजने की सारी मैं चीज़ें जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बता चुका हूँ। तो अगर आपको कहीं भी कोई भी परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और झारखंड कोई वैकेंसी दोस्तों हमारे चैनल पर सबसे पहले दिख जाती है दोस्तों। धन्यवाद।